नमस्कार किसान भाइयों, आज हम खड़े हैं मोकलपुर गांव में। तो ये मोकलपुर गांव में हमारे Pronutiva फार्मर है। चलो हम सुनते हैं किसान की कहानी, किसान की जुबानी। नमस्कार,
नमस्कार सर।
क्या नाम है आपका?
सोनू।
सोनू सनोफ नेमाराम जी बेड़ा, सन ऑफ शिवकरण बेड़ा, मोकलपुर।
नेमाराम जी। जी सर। जी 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 सर जी सर।
तो ये जो सोनू जी आपके खेत के अंदर जो है ना, ये सौंफ है, इस सौंफ के अंदर आपने अभी तक कितनी स्प्रे की?
दो स्प्रे कर दिए सर।
दो स्प्रे। पहला स्प्रे क्या किया आपने?
यूनिलक्स और फुलट्रॉन का किया सर।
यूनिलक्स और फुलट्रॉन का। उस समय क्या शिकायत थी आपके खेत में?
जी सर। पत्ते पीले हो रहे थे सर।
पत्ते पीले पड़ की पड़ने की शिकायत थी।
जी सर।
उसके बाद में इसमें बढ़वार आने लग गई और पीलेपन बिल्कुल ख़त्म हो गया।
बढ़वार आने लगी सर। जी sir.
तो उसके बाद में अब जो सेकंड स्प्रे आपने क्या किया?
सेकंड स्प्रे sir Ulala Macrina और विनरो का किया था।
एक हाँ हाँ आपने कितने लीटर की टंकी आपके?
500 लीटर की टंकी है, दो दो लीटर डाला था।
इसमें विनरो कितना डाला आपने? दो लीटर विनरो और ये
हाँ। एक लीटर मेक्रीना और ढाई सौ ग्राम उलाला डाला था।
उलाला।
जी सर।
तो ये स्प्रे किया अभी कितने दिन में आपको?
पाँच से चार, पाँच से छः दिन हो गई सर।
पाँच छः दिन में। तो पाँच छः दिन में ये फ्लावरिंग जो अभी दिख रही है उसमें नई फ्लावरिंग की संख्या बढ़ी काफ़ी।
जी सर। हाँ सर, नई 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 फ्लोरिंग शुरू हुई है।
तो इसमें आप ये उलाला का स्प्रे क्यों करते हैं आप?
सर उलाला का स्प्रे हम दो साल से कर रहे हैं। इससे क्या होगा कि जैसे कि एक तो अपने गूंदे वगैरह और मेले की शिकायत भी नहीं होगी और ये जैसे कि अपने मधुमक्खी वगैरह को भी नुकसान नहीं पहुंचाती है।
हाँ, मधुमक्खी इसमें कोई मतलब मरती नहीं, मधुमक्खी में नुकसान नहीं होता।
मरती नहीं है। जी सर। जी सर।
और मैक्रीना से क्या फ़ायदा होता है?
मैक्रीना से सर जैसे कि इसमें नए फूल वगैरह आ रहे हैं और अच्छी ग्रोथ हो रही है।
हाँ, अभी ये जो डाबा की शिकायत लगी ना लोगों के, तो
हाँ सर, डावा की शिकायत इसमें नहीं लगी थी, इसीलिए मैक्रीना का भी यूज हुआ किया।
हाँ मतलब जैसे लोगों के आप आपके आसपास सौंफों में जलने की शिकायत काफ़ी आई, तो इस खेत में अपने शिकायत नहीं आई।
जी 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 सर, अपने असर नहीं आया डावे का सर।
और ये विंड्रो से क्या फ़र्क पड़ता है इसमें?
विनरो से भी सर, जैसे कि विनरो से भी अच्छी ग्रोथ हुई है और नया फुटान और फूल भी आ रहे हैं।
हाँ, ये बायो Fungicide है जो, तो इससे मतलब आपको दो साल से इससे बेनिफिट मिलता है ना।
हाँ जी सर। हाँ जी सर, दो साल।
इस साल आपने वो एक और प्रण किया ना भाई, इसमें सौंफ के जो है ना अपने जारे तुड़ाएंगे इस बार अपन।
हाँ सर, जारे तुड़ाएंगे इस बार।
ठीक है, तो कुल मिला के ये जो आप इसके रिजल्ट से पिछले दो साल से प्रभावित है और दो साल से यही दवाई आप यूज कर रहे हैं ना।
जी सर। जी जी।
तो देखिए किसान भाइयों, अक्टूबर की बिजाई है, कहीं पे कोई पीलापन नहीं है। आप सौंफ की खेती आराम से देख सकते हैं किस तरीके से चार से पाँच दिन के अंदर ये जो छोटे छोटे फूलों की संख्या जो है ना वो देखिए आप कितनी बड़ी है। तुरंत ये जो पौधे हैं ये फ्लावरिंग की तरफ आए हैं। ये देखो अभी चार पाँच दिन में ही ये फ्लावरिंग वाला जो सिस्टम है ना वो स्टार्ट हुआ है। ये इन्होंने सेकंड स्प्रे किया है। धन्यवाद।